120 देशों को रामायण के सूत्र में बांधेगा अयोध्या शोध संस्थान। भगवान श्री राम के जीवन आधारित प्रसंग दुनिया को हजारों वर्षों से प्रेरित कर रहे हैं। यही कारण है कि न केवल भारत बल्कि पूरे विश्व में श्री राम के अनुयायी पाए जाते हैं। आज न केवल देश में बल्कि दुनिया के 120 देशों में रामकथा, रामलीला का आयोजन होता है। इंडोनेशिया, मलेशिया और थाईलैंड में रामलीला सीता हरण से शुरू होकर रावण वध पर खत्म हो जाती है। इसमें मानव मूल्यों के समावेश के साथ आर्टिस्टिक अप्रोच की झलक मिलती है। वहीं कैरिबियन देशों में रावण वध को ही महत्व दिया जाता है। इन अलग-अलग स्वरूपों का एक विशाल संग्रह तैयार कर विश्व पटल पर रामायण देशों का एक समूह बनाने की पहल अयोध्या शोध संस्थान ने शुरू की है। अयोध्या शोध संस्थान रामायण देशों का समूह बनाने पर काम कर रहा है। इसमें विदेश मंत्रालय की भी मदद ली जाएगी। यह समूह दुनिया का सबसे बड़ा समूह होगा, जिसमें शामिल देश राम के व्यक्तित्व को जानकर उनके आदर्शों को अपने जीवन में उतार सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने दी पुरी में रथ यात्रा की परमिशन। सुप्रीम कोर्ट ने पुरी में रथ यात्रा की परमिशन दे दी है। अब कल भगवान जगन्नाथ मंदिर से बाहर आकर रथ पर सवार होंगे। सिर्फ पुजारी और पुलिस वाले ही यात्रा में शामिल होंगे। पब्लिक के आने पर रोक रही। पहाड़ों पर लड़ने में सक्षम सैन्य टुकड़ियों को भारत ने एलएसी पर किया तैनात। वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए भारत ने 3,488 किलोमीटर एलएसी पर अपने विशेष युद्ध बलों को तैनात कर दिया है, जो चीनी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के पश्चिमी, मध्य या पूर्वी सेक्टरों में किसी भी तरह के आक्रमण से लड़ने के लिए सक्षम है। सरकारी सूत्रों ने पुष्टि की है कि भारत सेना को पीएलए द्वारा सीमा पार से किसी भी हरकत का आक्रामकता से एलएसी पर जवाब देने का निर्देश दिया है। उत्तरी मोर्चे पर लड़ने के लिए पिछले कई दशकों में प्रशिक्षित विशेष बलों को एलएसी पर भेजा गया है। बता दें कि गुरिल्ला युद्ध में प्रशिक्षित भारतीय पर्वतीय सैनिक पहाड़ों पर कारगिल युद्ध भी लड़ चुके हैं। उत्तराखंड, लद्दाख, गोरखा, अरुणाचल और सिक्किम में तैनात ये सैनिक दुर्लभ ऊंचाइयों में रहते हैं और इसीलिए उनकी लड़ने की क्षमता अधिक होती है। नड्डा ने मनमोहन सिंह के बयान पर कहा कि वे उसी कांग्रेस पार्टी से हैं जिसने बिना लड़े हजारों किलोमीटर जमीन चीन को सौंप दी। चीन पर पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के बयान पर भाजपा पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने पलटवार करते हुए उनके बयान को शब्दों का खेल बताया। पूर्व पीएम मनमोहन सिंह ने सोमवार को भारत चीन विवाद को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सलाह दी थी। इस पर नड्डा ने मनमोहन सिंह को सेना का अपमान न करने की सलाह दी। नड्डा ने कहा, मनमोहन सिंह बेशक अपने ज्ञान को साझा कर सकते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री कार्यालय की जिम्मेदारियां उनमें से एक नहीं है।
डॉक्टर मनमोहन सिंह उसी पार्टी से हैं जिसने भारतीय क्षेत्र के तैतालीस हज़ार किलोमीटर से अधिक हिस्से का चीनी लोगों के सामने समर्पण कर दिया। कहा, डॉक्टर सिंह चीनी डिजाइनों के बारे में चिंतित थे जब प्रधानमंत्री के तौर पर उन्होंने भारत की सैकड़ों वर्ग किलोमीटर भूमि को चीन को सौंप दिया था। उन्होंने 2010 से 2013 के बीच चीन द्वारा की गई 600 से ज़्यादा घुसपैठ की अध्यक्षता की। नड्डा ने कहा, यूपीए ने अपने कार्यकाल के दौरान व्यवस्थित संस्थागत शरण किया, जिसमें सशस्त्र बलों का अनादर शामिल है। एनडीए ने इसे पलट दिया है।
आज के बुलेटिन में इतना ही, फिर लेकर आएँगे कुछ नए समाचार, तब तक के लिए नमस्कार।